दोस्तों ये जो डब्बा आप देख रहे हैं ना, ये मार्केट में power saver के नाम पे जाना जाता है। ये कैसे काम करता है इसके ऊपर बहुत सारे वीडियो दिखा दिया है बहुत सारे यूट्यूबर ने, और इसको फेक भी बताया है। लेकिन हम इसके ऊपर वीडियो बना रहे हैं इसलिए तो इसके कुछ और सच्चाई है उसको दिखाएंगे, जिससे आपको पता चल जाएगा इसको आपके घर में लगना चाहिए या नहीं चाहिए, और इसको आपको बनाकर भी दिखाएंगे। लगभग सौ रुपये में ये बनकर तैयार हो जाता है। आप ये वीडियो देखिए और खुद घर पर बनाकर रखिए। तो चलिए शुरू करें वीडियो।
दोस्तों सबसे पहले आपको तीन इंच का एक जॉइंट बॉक्स लेना है। ये देखिए तीन तीन का जॉइंट बॉक्स है और एक प्लग लेना है, और यहाँ पर देखिए कुछ रेजिस्टेंस लेना है, दो रेजिस्टेंस और तीन गो एलईडी है। और यहाँ पर देखिए दो capacitor, ये फैन में लगने वाला जो capacitor है वही लेना है। और यहाँ पर ऊपर ढक्कन के ऊपर तीन होल बनाएंगे। ये जो एलईडी हमने लिया है रेड, ग्रीन और ब्लू, इसको यहाँ पर लगाएंगे तो तीन होल बना देंगे। इसको होल बनाने के बाद इसको साफ कर लेंगे और एक एक करके पहले ग्रीन, उसके बाद यहाँ पर ब्लू और लास्ट में रेड को लगा देंगे। ये हमारा एलईडी लग गया है। हर एक एलईडी का जो नेगेटिव पॉइंट है उसको नीचे रखना है आपको, और उसके बाद पॉजिटिव पॉइंट को ऊपर कर देना है। और हर एक एलईडी नेगेटिव पॉइंट जो है उसको एक साथ शॉर्ट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने सोल्डिंग कर दिया। 120 के हाफ वाट का रेजिस्टेंस जो है ये आपको, ये दो जो कमज़ोर एलईडी है ग्रीन और रेड, इसके ऊपर लगाना है। ये देखिए दो रेजिस्टेंस हमने लगा दिया है और एक सपाट को कट कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए हंड्रेड के रेजिस्टेंस लगाएंगे। ये ब्लू के ऊपर, ब्लू के ऊपर वोल्टेज ज़्यादा जाता है तो इसीलिए यहाँ पर लगा दिया। और IN4007 वाला जो डायोड है ये दो डायोड यहाँ पर कनेक्शन कर दिया है। अभी देखिए यहाँ से एक वायर लेके इस डायोड के ऊपर कनेक्शन कर देना है। ये पैरेलल कनेक्शन होगा और ये अलग से ब्लू का कनेक्शन हो जाएगा। न्यूट्रल और फेज का कनेक्शन हो रहा है यहाँ पर, एसी का कनेक्शन। आप 220 एसी जो है यहाँ पर लगा लीजिए। ये देखिए ये जो दो वायर है ये न्यूट्रल और फेज में चला जाएगा। अभी देखिए इसको सोल्डिंग भी कर लेंगे। ये हमारा इंडिकेटर बन के रेडी हो गया। अभी यहाँ पर दो capacitor जो है हमने लिया है, ये फैन का capacitor है, सीलिंग फैन का, और ये भी सीलिंग फैन का capacitor है। तो इसका जो दो वायर है, किसी भी दो वायर को एक साथ ट्विस्ट कर देना है, अच्छे से जोड़ के सोल्डिंग कर देना है आपको। ये देखिए अच्छे से इसको सोल्डिंग कर देंगे।
और सोल्डिंग करने के बाद इसको मोड़ के ब्लैक टेप और किसी भी टेप के मदद से इसको पैक कर देना है। ये कहीं पर लग के शॉर्ट ना हो जाए, इसको एकदम फिक्स कर देना है। और अभी देखिए ये जो दो पॉइंट है इसको भी सोल्डिंग कर लेंगे। तो ये जो थ्री pin top हमने लिया है इसको यहाँ पर फिक्स करना है, उससे पहले इसको खोल लेंगे। ये देखिए ये हमने खोल लिया है। और ये जो capacitor है ये अंदर डाल देंगे और यहाँ पर पीछे से बाहर निकाल लेंगे। और ये जो किसी भी वायर को किसी भी जगह पे आप लगा सकते हैं। यहाँ पर दो जो पॉइंट है फेज और न्यूट्रल में है, यहाँ पर आप कनेक्शन कर दीजिएगा और इसको अच्छे से टाइट कर देना है आपको। देखिए इस साइड को भी टाइट कर देंगे। और ये जो वायर है ये आपका इंडिकेटर का वायर है, न्यूट्रल और फेज के साथ कनेक्शन हो जाएगा। ये आपको सोल्डिंग कर दिया है हमने और ये देखिए कनेक्शन हमारा हो गया। अभी ये जो रेजिस्टेंस है ये वन मेग वाला रेजिस्टेंस है, ये क्या करेगा, ये जो capacitor है capacitor को डिस्चार्ज करने के लिए यहाँ पर हम न्यूट्रल और फेज के साथ लगा देंगे। अच्छे से सोल्डिंग करेंगे। ये देखिए ऐसे करके आपको लाइन के ऊपर पैरेलल में सोल्डिंग कर देना है। और ये हमारा कनेक्शन हो गया। अभी इसको पैक कर देंगे। capacitor को डिस्चार्ज करने क्या काम पे आएगा। अभी इसको लगा के इसको टाइट कर देंगे और कंडेंसर जो है अंदर इधर उधर ना हिल जाए इसलिए यहाँ पर डबल गम टेप का यूज़ करेंगे। यहाँ पर फिक्स कर देंगे इसको। ये देखिए इसको यहाँ पर चिपका देना है और ऊपर साइड में भी एक डबल गम टेप लगा देंगे थोड़ा सा। देखिए ये फिक्स हो गया। तो उससे पहले ये जो ऊपर वाला हिस्सा इसको फिक्स कर देंगे फेविक्विक के मदद से, अच्छे से इसको फिक्स कर देना है। ये देखिए ये फिक्स हो गया। यहाँ पर एक कागज़ लगा देंगे, ये शॉर्ट ना हो जाए इसलिए। और ये हमारा power saver बन के तैयार हो गया। दोस्तों ये जो power saver है मार्केट पे आपको डेढ़ हज़ार, दो हज़ार, एक हज़ार में बिकता है, वो उसके अंदर ऐसा ही रहता है। और ये कैसे काम करता है आपको बताएंगे। ज़्यादातर यूट्यूबर लोग आपको बताया होगा जो ये ख़राब है, ये काम नहीं करता है, लेकिन ये थोड़ा बहुत काम करता है। कैसे काम करता है आपको दिखाएंगे।
ये जो एसी का प्लग है इसके साथ कहीं पर भी वो लगा सकते हैं, लेकिन आपको कहीं पर भी नहीं लगाना चाहिए। ये आपको हमेशा मीटर के सामने वाला जो पॉइंट है उसके साथ लगाना चाहिए, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको मीटर के सामने वाला किसी भी एक पॉइंट बना लेना है, वहाँ पर आपको डायरेक्ट लाइन के साथ आपको लगा लेना है, तभी ये काम करेगा। ये देखिए कनेक्शन ठीक से देख लीजिए, ये जो मीटर है मीटर के पास ही इसका कनेक्शन होना चाहिए। दोस्तों ये जो सिस्टम है ये कैसे काम करता है आप देख लीजिए। सबसे पहले ये तो आपको पावर सेव करता है, लेकिन कैसे करता है ये आपको कोई नहीं बताया। ज़्यादातर यूट्यूबर लोग आपको क्या करेंगे, मीटर लेके सब कुछ लेके आपको चेक करके दिखाते हैं ये वोल्टेज काम नहीं करता है, काम नहीं करता, लेकिन कैसे काम करता है ये आपको समझना चाहिए। जब आपका जो घर का जो बिजली है जब चला जाता है उस टाइम क्या होता है, आपका जो पंखा है, लाइट है, सब कुछ ऑन रहता है, ठीक है। उस टाइम क्या होता है, कोई भी ऐसा नहीं करता है जो आपके घर का जो बिजली चला जाता जाने के साथ साथ आप अपने घर का जो पंखा है, फ्रिज है, जो हेवी लोड है उसको आप बंद कर देते हैं, कोई नहीं करता है। तो उस टाइम क्या होता है, जब भी बिजली आता है तो इनिशियली एक झटका लगता है मीटर के ऊपर, और उसके साथ साथ मीटर के ऊपर मीटर वोल्टेज, मीटर जो है रीडिंग ज़्यादा देता है, और उस टाइम आपका जो बिजली का बिल जो है ज़्यादा आता है। ये जो सिस्टम है वो क्या करेगा, सबसे पहले किसी भी इंडक्टर तो आपका कॉयल होता है, कॉयल जो लोड होता है, पंखा बोलिए, एसी बोलिए, फ्रिज बोलिए, जो भी है, उसके ऊपर लोड जाने से पहले ये ये खुद चार्ज होके ये झटके को मिनिमाइज कर देगा। इससे क्या होगा, आपके घर का जितना भी अप्लायंसेस है, पंखा, फ्रिज, एसी, सब कुछ महफूज रहेगा, उसके ऊपर झटका नहीं आएगा। ये सब आपका ज़्यादा दिन चलेगा। और घर का सारा लोड जब एक साथ मीटर के ऊपर जाके पड़ता है तो मीटर के ऊपर भी जोर पड़ता है। उस टाइम पावर सप्लाई डिमांड ज़्यादा रहता है, तो ये जो capacitor है खुद चार्ज होके रहता है, तो ये थोड़ा सा सप्लाई देके लोड को मिनिमाइज कर देता है। उस टाइम मीटर का रीडिंग जो है कम कर देता है, ऐसे बिजली को सेव करता है। इसको लगाने से आपका जो दोनों साइड का जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाता है। ये फ्लैक्चुएशन भी कम कर देता है और आपका बिजली का बिल जो ज़्यादा आता है वो भी थोड़ा सा कम करता है। जितना बड़ा capacitor लगाएंगे उतना झटका कम जाएगा, आपके घर का सारा जो अप्लायंसेस है ज़्यादा दिन तक चलेगा।
Hello friends, कैसा लगा वीडियो? उम्मीद करते हैं आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। और ऐसा इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट बनाने के लिए, देखने के लिए और सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।